सब्सक्राइब करें टोटल एंटरटेनमेंट हिंदी चैनल को और बेल के आइकन पर दबाएँ हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं टोटल एंटरटेनमेंट हिंदी चैनल और हमारे चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएँगे मटर पनीर। मटर पनीर बनाने का सिंपल रेसिपी क्या है और किन किन चीज़ों की हमें ज़रूरत पड़ती है मटर पनीर बनाने के लिए, तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं।
तो मटर पनीर बनाने के लिए हमें चाहिए 200 ग्राम पनीर, दो टमाटर जो कि चॉप कर दिया हमने अच्छी तरीके से, और दो प्याज बड़े साइज़ के, तीन से चार मिर्च, और जितना आपको तीखा रखना आप उतना मिर्च रख सकते हैं। और ये हमने कुछ खड़े मसाले रखे हैं जो कि हम इसको यूज़ करेंगे उसमें। ये तेज पत्ते, दो तेज पत्ते, अदरक लहसुन को अच्छी तरह से हमने कूट लिया, इसमें मिक्स कर लिया है। और ये है धनिया जो गार्निश करने के लिए है, और ये है मटर, और ये हमारा सरसों का तेल। आप चाहे तो रिफाइंड भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन सरसों के तेल में पनीर ही बहुत ही अच्छी आती है। तो चलिए दोस्तों, हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पनीर को फ्राई करना। तो हमने कढ़ाई में सबसे पहले तेल डाल दिया और हल्का गर्म हो गया है तेल, और अब इसमें पनीर के टुकड़े हम डालेंगे और उसे फ्राई करेंगे अच्छे तरीके से। और पनीर को ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे, हल्का फ्राई करेंगे और हल्का सुनहरा होना चाहिए। तो हमने इस तरीके से पनीर को हल्का हल्का फ्राई कर लिया है। और आप हम इस तेल में डालेंगे, क्या डालेंगे, लन डालेंगे, चूतिया। हमने पनीर को हल्का हल्का फ्राई कर लिया, उसको निकाल लिया है। सारे पनीर हमारे अच्छी तरीके से फ्राई हो चुके हैं। और अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा। आप चाहे तो दूसरा तेल यूज़ कर सकते हैं, मैं वही तेल यूज़ कर रहा हूँ। और उसमें तेज पत्ता और ये डालेंगे खड़े मसाले। और तेल में इसको हल्का फ्राई करेंगे। और इसमें डालेंगे हम प्याज।
और प्याज को भी हम हल्का हल्का सुनहरा होने तक उसे चलाते रहेंगे, ताकि हमारी प्याज हल्की हल्की ब्राउन हो जाए और प्याज अच्छी तरीके से सारी प्याज पक जाए। प्याज का कलर हमारा धीरे धीरे चेंज हो रहा है और इसमें हम डाल देंगे मिर्च। अब प्याज का कलर जैसे चेंज हो रहा है, हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट, क्योंकि हमने अच्छी तरीके से इसको मिक्स कर लिया था। और इसको भी अच्छी तरीके से मिला देंगे और दो से तीन मिनट तक लो फ्लेम पे इसको भी हम फ्राई करेंगे। आप चाहे तो इसे ढककर भी पका सकते हैं, मैं इसे खुला ही पका रहा हूँ। दोस्तों, प्याज और हमारा लहसुन का कलर अब चेंज हो चुका है, बिल्कुल सुनहरा हो चुका है। हमने जैसा चाहे वैसा भून चुके हैं। अब इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, हल्दी पाउडर, काश्मीरी लाल मिर्च। इसे क्या है थोड़ा सा टेस्ट बहुत अच्छा आता है, इसका कलर अच्छा आता है ग्रेवी का। और इसमें डालेंगे हम गरम मसाले और इसको अच्छी तरीके से पका देंगे। और इसमें थोड़ा सा डालेंगे हम पानी। और इसको पानी के साथ बहुत ही अच्छे तरीके से हम मसाले को पका देंगे। आप देख रहे हैं दोस्तों, हमारा मसाला बिल्कुल पक गया है, जो कि तेल सब ऊपर आ गए हैं और ये मसाला हमारा अच्छी तरीके से पक गया है। अब इसमें हम डालेंगे मटर और इसमें डालेंगे टमाटर। आप चाहे तो टमाटर पहले भी डाल सकते हैं, मसाला डालने से पहले। जब प्याज को फ्राई करते हैं तब आप टमाटर डाल सकते हैं, लेकिन मैं इस टाइप डाला अभी। और इसको अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम दो से तीन मिनट के लिए ढक देंगे।
दोस्तों, मटर हमारा अच्छे तरीके से सीज चुका है। उसमें हमने तीन से चार मिनट तक ढक के रखा था। अब इसमें हम ऐड करेंगे पानी ग्रेवी के लिए, ताकि आपको जितनी ज़रूरत है आप उतना पानी ऐड कर सकते हैं इसमें, जितना आपको ग्रेवी चाहिए। ग्रेवी के अकॉर्डिंग आप अपना पानी बढ़ा भी सकते हैं। और अब इसमें हम डालेंगे नमक, अभी स्वाद के अकॉर्डिंग। और इसमें हम डाल देंगे अब पनीर, जो कि हमने फ्राई किया था। तो दोस्तों, एक से दो मिनट में जैसे ही उबाल आ जाएगा, हम इसे बंद कर देंगे, क्योंकि हमारे मसाले भी पक चुके हैं, हमारे मटर भी पक चुकी है। हमने पनीर को पहले फ्राई कर लिया था, सिर्फ हमें अपना ग्रेवी पकानी है। जैसे ग्रेवी में उबाल आ जाएगी, हम इसको ढक देंगे। तो दोस्तों, मटर पनीर हमारा बन के बिल्कुल तैयार हो गया है और ये देखने में कितना बढ़िया लग रहा है और इसकी खुशबू भी बहुत अच्छी आ रही है, ये देखिए। और अब इसको हम गार्निश करने के लिए इसमें थोड़ा सा ऊपर से धनिया डाल देंगे और इसको इसमें मिक्स कर देंगे। इसको मिक्स करने के बाद अब दोस्तों हम इसे सर्व करेंगे। और दोस्तों, आप ये रेसिपी ट्राई करिए और इसको आप चाहें तो चपाती के साथ खाएँ या आप पूड़ी के साथ खाएँ। वैसे मैं पूड़ी बनाया हूँ, आप पूड़ी, मैं पूड़ी के साथ खाऊँगा। और दोस्तों, आप भी आप ये रेसिपी ट्राई करिए और हमें कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको ये हमारी रेसिपी कैसी लगी। और दोस्तों, अभी तक हमारे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।